QAune is the next method for the preparation of alkene is the dehydrogenation पहला करदेखा dehydration अब यह क्या है V hydrohello G nation तो एक यह त proch देखा डी हाइप यह दिरो जैजियों क्या होता है रिमूवल आफ लो बोलो अरे वह है डिया अज इन वें तो यह दी आफ देड्राजी नेशन में जावार रिमूवल आफ हैच ना लो जैट्स इमूल आफ हैसे अज़ल फैड्रोजन भी जाएगा हैलोजन भी जाएगा डी हाईड्रो हैलोजिनेशन ओके इधर देको CH3 CH2 BR नेम इथाइल ब्रोमाइड क्या नाम इसका इथाइल ब्रोमाइड और आई पिसी नेम ब्रोमो इथेन नहीं लोग नेम पर कॉंसेंट्रेट करो दीरे दीरे आपको लान हो जाएंगे ठीक है ओके चलिए अब जर्णा ध्यान से देखिए इथाइल ब्रोमाइड या ब्रोमो इथेन यहां पर हम यूज करने वाले आपको रिजन याद रखना है अलकॉलिक के ओएच याद रखिए अलकॉलिक आने पर रियक्शन अलग रहेंगी और एक्वियस आने पर रियक्शन अलग होने क्या दो हुए हैं तो अलकॉलिक के वाट आक को मता है क्यों होता है शॉडिय। सब्स 폭ारीवर के आवर तेघ्वार के वेच्वियाथ ऑच्वियस के अलग है, तो आपको याद रखना धिया है अल्कॉलिक केज क्या करता है यहां से जाएगा के यहां से जाएगा बी आर क्या चला गया के बी आर अल्फा पे से जाएगा बी आर कौन लेकर गया उसको के और बीटा पे से गया हाइडरोजन उसको कौन लेकर गया तो यह KBR गया और यह H2O गया इसने H loss इसने BR loss तो क्या बन गया CH2 CH2 कौन गया K के साथ BR और H किसके साथ गया OH मतलब H2O समझा अब यहाँ पर इसको बैलेंस करने के लिए क्या करना पड़ेगा डबल बॉंडो कर बन Lock कौन होता है इसी बन गया हिथी डि यहाइड्रो वी मुवल ओफ है्ड्रोजन बी हैलो रिमुवल आफ हैलोजन दी हाइड्रोहैलोजीनेशन सिंपल चलो हम आगे बढ़ते हैं एक्जैम्पल नंबर टू जरा ज्यान से एक्जैम्पल नंबर टू पोड सब्सक्राइब करें चलिए एक्जामपल नंबर चुब च्रीज़ बियार च्री अल्कॉलिक एनि ओ एच लिया था अब अल्कॉलिक एनि ओएच रिएजंट चेंज लेकिन सेम एक्शन जितने भी क्यों एक्षिन एनिया एक्षिन सेम आते हैं सेम गुरूप सेम फैमली में ए प्रॉपरडीजार सेंग चलो हम आगे बढ़ते हैं अल्फ़ा पर जाएगा बीयार बीयार e nurate का बनाएगा न ए भी बीटा ये भी बीटा दोनों बीटा सेम तो आपके बस option किदर से भी निकालो दोनों same आगे तो क्या करने का toss head आए तो right से tail आए तो left से खड़ा आगया तो point उसको hook मार के गिराने का फिर बाद में option लेने का अरे समझा गया तो हम यहां से निकालते हैं h गया तो यह x जाएगा o h के साथ में किसके साथ जाएगा o h के साथ में h जाएगा तो h2o बनाएगा इसने loss किया b r इसने loss किया h तो देखो क्या बन गया c h 3 c h double bond c h 2 समझा okay na b r गया और कौन गया h 2 o समझा तो इसका नाम है isopropyl bromide या दे क्या भूल गया group isopropyl bromide isopropyl bromide आप secondary propyl bromide भी बोल सकते हैं मैंने बताया था तीन कार्बन के केस में iso और secondary सेम कहा जाता है समझा exceptional है जगाओ तो यहाँ पर यह बन गया है propene क्या बना है propene चलो आगे बढ़ो अब secondary का एक और example same जो dehydration में हुआ यहाँ पर भी वह रूल जरा ध्यान से ब्रोमो ख्लोरो आइडो कौन अरे फास्ट बोलने का ना कितने दिन से लर्न कर रहे हैं ब्रोमो ख्लोरो आइडो फ्लोरो वाले जनरली नहीं आते हैं क्योंकि reactivity different होती है ओके चलो अराम से कड़े रहो अपनी इस class है ठीक है अब यहां पर हमने लिए अगेन अल्कॉलिक के ओ एच इधर अल्फा पर से जाएगा सील फंक्शनल गुप जिस कार्बन को लगा रहता है वह कौन होता है अल्फा कौन होता है वह अल्फा और यह बीटा यह भी बीटा लेकिन दोनों बीटा अल्फा अल्फा जालग डिफरेंड बीटा यह क्या बोलते है नसीमेट्रिकल और नो पर्फली op case आव पर एकुल्सञ्बन का बिलता है वह इन ड साटा है वह है इं दोढमिनेशन और ऐलुमिनेशन आफ एन दिपनेशन माल स्था आइडरोजन इस प्रेफर humility on that carbon which has less number of hydrogen atom less number of hydrogen atom in the elimination of unsymmetrical compound hydrogen is preferentially removed from that carbon which has less number of hydrogen hydrogen वहां से जाएगा जहां hydrogen already less है तो CL गया K के साथ KCL इधर से एच गया ओगे साथ ह्टू इसने सी एल लॉस के इसने एच लॉस किया चीए तो देखिए सी एच त्री च डबल बॉन आ जाएगा सी एच त्री प्लस के सी एल प्लस ह्टू ओ वान टू त्री फोर चार करवन बुले तो ब्यूट तू पे डबल बॉन इसले टू डबल बॉन के लिए क्या लेते इन मतला ब्यूट तू इन समझा सिंपल वेरी सिंपल वेरी सिंपल पोड़ाइच जा सला तर्चरी के एग्जैंपल सी एश ट्री छी और अपे एले लेते बिशार आयाते लिए जिना सुस्तव को थोड़ा सा सुझता लिए अपन्स लिद्व न villages बें वेरी से लिए फिर से लिया इस से जाएगा है इधर से जाएगा एने क्या बनाएगा एने आए यह अलफा कर्बन जिसको फंक्शनल गृप लगा रहता है वह कौन होता है अलफा जो अलफा को डिरेकली कनेक्ट होते हैं बीटा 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 सारे बीटा सेम कैसे भी निकालो आपकी मर्जी यहां से निकालेंगे CH3 CH3C double bond CH2 NAI H2O isobutylene यानी 2-methyl-propene बोल सकते हैं 2-methyl आई-पेशी नेम 2-methyl-propene common name isobutylene सामचा? अरे सामचा क्या? सब लोग जरध्यान से देखिए यहाँ पर अब हम application देखने जा रहे हैं क्या सब लोग तयार है? चलिए धनाब इधर देखिए सब लोग जाग रहे हैं इधर देखिए इतना handsome person यहाँ पर है और आप देख नहीं रहे हैं मिस्स कर रहे हैं इधर देखें बोले उनको हां कि क्या सब लोग जाग रहे हैं ओके एक्जामपल थोड़ा सा अलग जनरली क्या होता है एक्जामपल मॉलीकिल अलगा है कि आप परेशन हो जाते हैं आपने में रियक्शन ध्यान रखने का लियास इधर गॉल्स बात नहीं हम इसका क्लोरोसाइकलोपेंटियन साइक्लोपेंटियन बस आपको ध्यार रखना है कि हैलोजन कहीं पर नजर आ रहा है है बह अब अर्म बश prefilar आ दिखता है अ लोगोलीक क्यों या एन यूश और आपको पता है कि आपको क्या करना है डि हाइड्रो हैलोगीशन ओक ऑग के आप बोलेंगे तीक है यहांते हम सील निकाल देगे यह पर यह पर यहलोगन यह फंक्श्ल रोग लगाँ था इधर देखो सब लोग जाद ध्यान से तो यहां पर यह अलफा कर रबन क्यों रहा है मै कौन है कि alpha alpha बीटा अपने को पता है इस नहीं किया लेकिन यह इधर भी दो पता है ना चारबॉंड कम्पलीट करने न अपने को नोगे दोनों सेम है कई से भी निकालो इधर से निकालेंगे हैड्रोजर इधर से सील के साथ गया सीयल के सीयल एच और ओएच एच तो तो आप देखो यहां पर आएगा डबल बॉन्ड साइक्लो पेंटीन साइक्लो पेंटीन समझा कुछ मुश्किल थोड़ा लेवल और बढ़ाते हैं जरा ध्यान से एक्जाम्पल नमबर शिक्स एक्जाम्पल नमबर शिक्स जरा ध्यान से देखिए सब लोग एक्जाम्पल नमबर शिक्स यह है बन्जीन यह कौन है इसको लगा है सी एच टू और यहां लगा है सी ल और एक सी ल लगा हुआ है यहां पर और इसका हम रियाकशन कर रहे हैं अलकॉह के साथ में अब मुझे आप बताईए यह रियाक्शन में चिद्र का सी जाने वाला है उपर वाला यह जाएगा है अल्पा है अ विटा है यह इन यह यह पर चार बॉन नहीं है जब चार बॉन कंप्लीट हो गए कार्बन के तो हाइटरोजन नहीं ये अल्फा अए और ये बीटा है, ये ए अरर यहां पर ये रिसेनस में। याद है कि यदर जाता है ये इदर जाता है, ये इदर जाता है। सम्छा सम्छा क्या सम्छा एक और थोड़ा से टिपिकल एक्जेम्पल जरा ध्यान से दिखी एक्जेम्पल सेवें अ है सीएस ट्रीजी ऐस द्रीजी एस ट्रीजी एस ट्रीज ल करण ही अलकॉहलिक जारा के ओ एच इसका भी आपको है इसके बाज है बीटा हीडरोजन है और है क्या नहीं है यह अलफा जिसको फंक्शनल गुरूप लगा है तुछ के बाज़ू वाला होता है बीटा बीटा के बाद है यह इसका एक से होता है इसका हो सकता है डिपेंड करेगा कौन से मैकैनिजम से मैं आपको बता हूंगा यहां पर से क्या होता है जब cL चला जाता है तो यह बन जाता है च 3 c h 3 c h 2 प्लस के टाएन बन जाता है इस्टेप नूमबर वन में जब यह के टाएन मनता है तो मीठााइल शुट होता है यांद है मीठाइल शिप नहीं मैं आपको बताया नहीं तो क्या सियात रहेगा यह उता है रले चार्ज इदधर ट्रांसफ़र होता है तो देखिए क्या बनता है CH3 थोड़ा सा जगाच चाहिए CH3 CH3 यहां से CH3 शिफ्ट हो गया इसके पास और इसका प्लस चार्ज आ गया इधर जरध्यान से देखिए यहां पर आ गया CH3 नजर नहीं आ रहा है तो मैं इसको थोड़ा सा मूव करता हूँ ओके यह आपको नजर नहीं आ रहा है फिर से एक बार बताता हूँ जरध्यान से देखिए ओके यह रियक्शन तो नहीं हुआ अपना इसको छोड़ देते हैं चलिए एक्जैंपल नंबर सेवन यह रियक्शन तो नहीं हुआ है इसको छोड़ दीजी हाँ फिर से एक बार ओके आपने लिया अल्कॉलिक के ओ एच है अब यह सीयल चला गया पहले स्टेप में जब सीयल चला जाएगा तो क्या बन जाएगा यास थी शीजी शी शीजी शीजी शीज टू प्लस दो चार्च कहाएगा प्लस लगिन यह का उता जब उसने एवन मेकैनिजम को फॉलो किया तो वह कैसे आता है मैं आपको बताओं अभी पहले आप इसको समझ लीजिए, तो यहाँ पर प्लस चार्ज बन गया, इसमें होता है मीथाइल शिप्ट, क्या होता है, मीथाइल शिप्ट क्या होता है, यह मीथाइल ग्रूप जाएगा इधर, और यहाँ का चार्ज आएगा, इधर, CH3C, CH3, चार्ज आगया इधर, और इधर कौन चला गया, मीथाइल ग्रूप, कौन शिप्ट हो गया, मीथाइल ग्रूप चला गया, उसके बाद हाइड्रोजन यहाँ से जाएगा, जब हाइड्रोजन जाएगा, तो मैं लिख देता हूँ, यहाँ पर माइनस H चला गया, H यह यहाँ से जब H चला जाएगा, तो क्या बन जाएगा, unexpected product जो आपने सोचा भी नहीं, CH3C, double bond, CH, CH3, समझा, यहाँ से H गया है, 2-methyl-butuin बना, unexpected product, लेगिन यह कौन से और कप, कैसे, कौन से किसम होता है, मैं आपको आगे बताऊंगा, ओके, राइट?